भाइयों बहनों, आज हम लोग पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा की अगुवाई में इस छोटी सी चर्चा में जो प्रभु के द्वारा आयोजित की गई है उसके वचन के अनुसार, जहां दो या दो से अधिक प्रभु के नाम इकट्ठे होते हैं, वहां हमारा प्रभु, हमारा परमेश्वर यहोवा अपने पुत्र प्रभु यीशु मसीह के नाम में हमारे बीच में पवित्र आत्मा की अगुवाई में जो उन्हीं की ओर से मिलता है, हमारे संग साथ होता है। तो आज हम लोग देखेंगे बपतिस्मा क्या है, हमें बपतिस्मा लेना क्यों आवश्यक है, और जब हम लोग युवा अवस्था में होते हैं तो बपतिस्मा के बाद हम लोग दृढ़ीकरण क्यों लेते हैं, और बपतिस्मा और दृढ़ीकरण का हमारे जीवन में क्या तात्पर्य है और क्या अर्थ है और क्या मूल्य है। तो हम लोग देखते हैं कि परमेश्वर ने जब देखा कि मनुष्य के मन में जो भी उत्पन्न होता है वह बुरा ही होता है, और परमेश्वर हमारे लिए पछताया, लेकिन फिर भी उसने अपने ही नाम के कारण, अपनी ही दया के कारण, अपनी ही करुणा के कारण जो वो हमसे करता था, अपने ही हाथों के काम के कारण कि परमेश्वर ने जगत से इतना प्रेम किया, उसने सबत का परमेश्वर होते हुए नूह के साथ सात लोगों को बचाया। और उस वाचा को स्मरण दिलाते हुए कि परमेश्वर हमें नाश नहीं करना चाहता वरन बचाना चाहता, उसने अपना धनुष दिया कि नूह और उसके आने वाली सारी जाति उसको स्मरण रखे कि परमेश्वर फिर हमें जल से नाश ना करेगा। और परमेश्वर अपनी वाचा को स्मरण करते हुए कि लोग अपनी गलतियों से सीखें, पश्चाताप करें, परमेश्वर ने मूसा को लाया। जब नूह की आगे की जातियां जब फिर पाप में पड़ी, हम लोग देखते हैं, और इज़राइल जिसके साथ वाचा बांधी गई थी, अब्राहम, इसहाक और याकूब की संतान, जिसको इज़राइल की संतान कहा गया था, याकूब को इज़राइल कहा गया था, हम लोग देखते हैं। तो जब वो बंधुआई में जाते हैं, फिर परमेश्वर मूसा को उनमें से खड़ा करता है, जो पैदा तो इजरायली में हुआ लेकिन पढ़ा बड़ा मिस्रियों के यहाँ, क्योंकि परमेश्वर क्या इजरायली क्या अन्य जाति सबका परमेश्वर है। और मूसा के द्वारा होकर, मूसा में होकर परमेश्वर ने उन लोगों को, अपने लोगों को पाप की गुलामी से निकाला और अन्य जातियों के सामने अपने काम प्रकट किए कि परमेश्वर यहोवा ही हमारा वो परमेश्वर है जो हमें जल से बचाता है, जो हमें जल से निकालता है। लेकिन जो उसके विरोधी हैं, जो पश्चाताप नहीं करते, जो उसके कामों के सामने मनुष्यों के कामों को तरजीह देते हैं, जो हम लोग देखते हैं फिरौन, जिसने मूसा के द्वारा परमेश्वर के चिन्ह जो वो प्रकट करता था उसको नहीं मानकर अपने यहाँ के जादूगरों के चिन्हों को वो मानता था, अपने यहाँ के झूठे संस्कृतियों को वो मानता था। परमेश्वर ने उसको उसी जल के द्वारा दंड दिया, लेकिन अपने लोगों को उसने उस पानी को पिलर की तरह खड़ा किया और उनको निकाल लाया, याकूब के बचे हुए को। हम लोग देखते हैं कि उसकी अवशेष, यूसुफ के अवशेष भी वहां से मूसा निकाल लाता है। परमेश्वर क्या जीवित क्या मुर्दों, जो इज़राइल के परमेश्वर पर विश्वास करते हैं उनको निकाल ले आएगा, हम लोग जानते हैं। और इसी वाचा को पूरा करते हैं हम लोग देखते हैं कि यीशु मसीह मसीह के रूप में आते हैं, जो सारे जगत का उद्धारकर्ता रूप में आते हैं, देहधारी परमेश्वर जो पवित्र आत्मा के द्वारा कुंवारी मरियम से उत्पन्न हुए, हमारे पापों के लिए उन्होंने अपना लहू और मांस दे दिया कि हम जीवन की रोटी, जीवन का जल खाएं और पिएं और परमेश्वर की देह और आत्मा में एक होकर सच्चा पश्चाताप करें।
उन्होंने अपने आप को दीन किया, वो गधे में बैठ के यरूशलेम में आए, अपना बलिदान दिया। वहां परमेश्वर प्रकट करते हैं। जो दीन है परमेश्वर उनको सच्चा पश्चाताप देते हैं। जो झुकते हैं, जो परमेश्वर के नाम को महिमा देना चाहते हैं, परमेश्वर उनको खोजते हैं। और यीशु मसीह ने कहा भी, बालकों को मेरे पास आने दो, मैंने दूध पीते बच्चों के मुंह से अपार स्तुति कराई। परमेश्वर ने ज्ञानियों को ठुकरा दिया है, परमेश्वर ने फरीसियों और शास्त्रियों को ठुकरा दिया है, परमे-, परंतु परमेश्वर ने निकम्मों को चुन लिया है। जिस पत्थर को राजमिस्त्रियों ने निकम्मा ठहराया, वही पत्थर कोने का सिरा हो गया। यह हमारे परमेश्वर की ओर से और हमारी दृष्टि में अद्भुत है। और परमेश्वर ने पतरस को पत्थर कहा, पौलुस को पत्थर कहा, थॉमस को पत्थर कहा। यद्यपि थॉमस विश्वास ना करता था, लेकिन परमेश्वर ने कहा, तू मेरे छेदे पांजर में उंगलियां डाल के देख कि मैं वही हूं जो शुरू से कहता आया हूं। परमेश्वर जानता हम अविश्वासी हैं, खुद से राई के दाने के बराबर विश्वास नहीं है। पतरस रात में जब नाव पे जाता है, यीशु जो उन, उनको कहता है जा मैं आता हूं, और जब अंधकार में जब वो पानी पे चल के आता है, वो विश्वास ना कर सकते हैं कि यह यीशु है। वो डर के मारे उसे कोई भूत प्रेत सोच रहे होते। तब यीशु कहता है कि मैं हूं। तब पतरस कहता है यदि तू है तो चल के आने दे। लेकिन पतरस विश्वास ना रख के पाने के कारण शुरू में तो चलता है, परंतु लहरों के कारण वो गिरता है। पौलुस पहले मसीहियों को सताता था, लेकिन जब तक परमेश्वर ने उसे दर्शन ना दिया, जब तक वो अंधा ना हुआ, और जब तक परमेश्वर ने अपने ठहराए महायाजक के द्वारा उसकी आंखें ना खोली, वो उसकी अगुवाई ना पाने पाया। तो इसी प्रकार हम लोग हर एक के जीवन में देखते हैं, क्या मार-, मार्था, क्या मरियम, क्या लाजर, क्या मूसा, क्या हारून, क्या एली, क्या सामुएल, क्या शाऊल, क्या सुलेमान, क्या दाऊद, हर एक कोई गिरा। दाऊद का सिंहासन गिरा, लेकिन परमेश्वर का सिंहासन आज भी विराजमान है, सनातन काल तक रहेगा। सुलेमान का मंदिर गिरा, लेकिन परमेश्वर का मंदिर आज वो पवित्र आत्मा का मंदिर है, जिसमें हम लोग यीशु मसीह के मांस लहू में सहभागी हैं। शाऊल का राज्य गिरा, क्योंकि शाऊल ने अपनी समझ के अनुसार चला, लेकिन परमेश्वर ने कहा मेल बलि, होम बलि, अन्न बलि, स्वेच्छा बलि मैं नहीं चाहता, मैं वचन चाहता हूं, अपने वचन की पूर्ति चाहता हूं, जो सत्य, न्याय और खराई पर निर्भर है। परमेश्वर ने हारून के बच्चों को भी ना बख्शा, क्योंकि वो अपने आप को याजक होने का घमंड रखते थे और पराया आग उन्होंने जलाया था, और वही वाचा के संदूक ने उनको आग नथनियों में घुसकर उनको जला डालता है। एली के बच्चे जो याजक के पुत्र होने का घमंड करते थे, लेकिन वे विचार करते थे, परमेश्वर ने उनको भी ना बख्शा। कोई भी परमेश्वर के सेवकाई के योग्य खुद से नहीं है। और एली जो वाचा के संदूक में का रखवाला था, याजक होकर जो मंदिर में परमेश्वर को पासक था और करता था, जो लोग आते थे अपना बलिदान चढ़ाने के लिए उनको ग्रहण करता था, हम देखते हैं कि वाचा का संदूक भी इज़राइल से चला जाता है और जातियों में उनके काम प्रकट होते हैं। तो कोई भी परमेश्वर के आगे काबिल नहीं है। हम लोग देखते हैं वही मूसा में भी, मूसा खुद से नहीं कर पाता था, क्योंकि हम लोग देखते हैं व्यवस्था देने के पहले मूसा ने भी एक हत्या की थी। और जब मूसा अपने पुत्र का खतना करने में कमजोर महसूस हो रहा था, तब परमेश्वर ने उसकी अगुवाई की थी। हम लोग देखते हैं कि खुद से हम लोग उसके पश्चाताप को नहीं पा सकते हैं, तो परमेश्वर का पुत्र यीशु मसीह उस पानी में होकर आया जो हमारे लिए सनातन काल का वाचा बना। और जब वह पानी में उतरता है तो कहता है जो अधिकार ठहराए गए हैं उसे पूरा कर। और यूहन्ना जो कहता है मैं इसके पाँवों के बंधन खोलने के योग्य नहीं, उसको बपतिस्मा देता है और पवित्र आत्मा कबूतर के नहीं उतरता है और आकाशवाणी होती है, यह मेरा प्रिय पुत्र है, इसकी सुनो। तो हम लोग देखते हैं, हम लोग खुद से दृढ़ नहीं हो पाते हैं, व्यवस्था में हम लोग सब गिरते हैं, क्या इजरायली क्या नहीं जाती, क्योंकि उनके मन में भी भलाई और बुराई है। हम लोग सब एक ही फल खाएं, आदम की संतान है, पाप में गिरे हैं। लेकिन यीशु मसीह के मांस और लहू की सहभागिता में हम लोग अनुग्रह जब पाते हैं तो परमेश्वर अपना वचन हमें बोते हैं, जो दाखलता डालियां बनकर हम में फलते हैं और हम सनातन काल तक फल पाते हैं। क्योंकि परमेश्वर का वचन कहता है तुमने मुझे नहीं चुना परंतु मैंने तुम्हें चुना है, इसलिए तुम फलोगे और तुम्हारा फल बना रहेगा। मैं तेरा बुलाने वाला हूं, मैं तेरा छुड़ाने वाला हूं, चिंता मत कर, मैं तेरे आगे जाता हूं, मैं तेरा ढाल हूं, गढ़ हूं, बल हूं, किला हूं और शरण स्थान हूं। तो हम लोग देखते हैं, तो अब बपतिस्मा का अर्थ है जो हम लोग बाइबल से पाते हैं कि अपने शरीरों को जीवित, पवित्र और भावता हुआ बलिदान होने के लिए अपने परमेश्वर को आज ही सौंप दो। जब आज तुम उसका सुसमाचार सुनते हो, जब तुम बालक की नहीं बुलाए गए हो और जब तुम उस विश्वास को ग्रहण कर लेते हो आत्मिक दृढ़ीकरण के तौर पे, तो अपने आप को आ-, आत्मिक शुद्धता के लिए सौंपो, शारीरिक जीवन और शारीरिक शुद्धता के लिए नहीं, जो मनुष्यों के देखने से है, लेकिन परमेश्वर जो आत्मा और सोच और विचारों और भावनाओं को तोलने वाला है, कार्यों को तोलने वाला है, उसके अनुसार अपने विवेक के लिए सौंप दो और परमेश्वर तुम्हें पवित्र आत्मा देकर दृढ़ करेगा और क्रूस मृत्यु से पुनरुत्थान तक अपनी सेवा के लिए बुलाहट देगा और उसको पूरा भी करेगा, जिसके द्वारा हम परमेश्वर के पुत्र ठहरेंगे और हम परमेश्वर की ज्योति के संतान कहलाएंगे और, और जो अंधकार में है उनके लिए भी एक ज्योति ठहरेंगे। वरन हम नहीं, वरन परमेश्वर का आत्मा और यीशु मसीह ही, उनका मांस और लहू ही हम में होकर परमेश्वर का राज्य और उनका प्रकाश सब तक फैलाएगा। तो हर एक सुनने वाला बोलने वाले के साथ पिता पुत्र पवित्र आत्मा में आशीषित पाए और बपतिस्मा को समझे कि परमेश्वर हमें बचाना चाहता है, नाश नहीं, लेकिन हमसे नहीं हो सकता, वरन परमेश्वर से सब कुछ हो सकता है। आमीन।